नमस्कार दोस्तों, मेरे इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में आप लोगों को विसर्ग संधि के बारे में बताऊंगा, जो संधि का तीसरा भेद है। तो चलिए शुरू करते हैं विसर्ग संधि। इसकी डिफिनेशन आते हैं, परिभाषा क्या है इसका। तो विसर्ग के बाद, विसर्ग इस तरह का होता है चिन्ह, विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के आने से, अर्थात विसर्ग के बाद कोई स्वर वर्ण अ आ इ ई उ ऊ या व्यंजन क ख ग घ से लेकर य र ल तक जो भी होता है, ये कोई व्यंजन के आने से विसर्ग में जो बदलाव या परिवर्तन आता है उसे हम विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे मना प्लस बल, मनोबल। अब यहाँ जो विसर्ग है वो में बदल गया है। इसी प्रकार से यहाँ नमः प्लस कार, यहाँ पर विसर्ग स में बदल गया है। तो यह बदलाव कैसे आया, इसका हम इस संधि में हम अध्ययन करेंगे। इसका कुछ नियम होता है, तो आइए देखते हैं कौन सा नियम है, किस नियम के तहत ये विसर्ग में बदलाव आता है, कौन कौन सा नियम है। तो इसका पहला नियम है, यदि विसर्ग से पहले यदि विसर्ग से पहले अस्वर हो और बाद में अ या किसी वर्ग का तीसरा, किसी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा व्यंजन हो। अब ये वर्ग का, जैसे आपको बताया, क क वर्ग हो गया, च च वर्ग हो गया, ट ट वर्ग, त त वर्ग, प प वर्ग, यानी कि प तक का वर्ग होता है, पांच पांच होते हैं, पच्चीस ये होते हैं वर्ण। य र ल व ह ये वर्ग में नहीं आते, ये अलग हैं। और उसी प्रकार से सलगम वाला जो स होता है, सपेरा वाला स, षटकोण वाला स, ये भी अलग होता है, तो ये वर्ग में नहीं आता। तो किसी वर्ग का तीसरा, अर्थात क वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा, तो क वर्ग का तीसरा क्या होगा, ग घ ंग। च वर्ग का क्या होगा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो ज झ ञ। उसी प्रकार से ट ठ द ट का त का जो भी है, ये चौथा पांचवा अगर व्यंजन हो अथवा य र ल व ह में से कोई भी व्यंजन हो तो विसर्ग क्या हो जाता है, ओ में बदल जाता है। जैसे कि यहाँ पर ओ में बदल गया है। तो आपको बताते हैं कैसे ओ में बदल जाता है। जैसे यहाँ देखिए, तपः प्लस बल, तपो बल। अब ये तप, अब यहाँ प क्या है, प में हलंत नहीं है, इसका मतलब है कि इसमें अ अर्थात स्वर व्यंजन इसमें, स्वर वर्ण इसमें छिपा हुआ है। त में, प में अ है यहाँ पर, तो अ क्या है, स्वर है। कह रहा है कि विसर्ग से पहले अस्वर हो, तो विसर्ग से पहले यहाँ पर क्या आ गया, प में अ आ गया। इसके बाद किसी वर्ग का तीसरा, चौथा या पांचवा व्यंजन, तो तीसरा ब क्या है, प फ ब, प वर्ग का ये तीसरा व्यंजन है। अगर कोई आए तो विसर्ग क्या हो जाएगा, ओ में बदल जाएगा। तो यहाँ पर आया है विसर्ग से पहले अ, यहाँ पर आया है ब, प का तीसरा वर्ण है, तो ये विसर्ग बदल गया ओ में। कह रहा है कि अस्वर, विसर्ग से पहले कोई अस्वर हो तो अस्वर आ गया। इसके बाद किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा या पांचवा वर्ण हो तो विसर्ग ओ में बदल जाएगा। तो इस प्रकार से यह विसर्ग ओ में बदल गया, क्योंकि विसर्ग से पहले यहाँ पर अ है और यहाँ पर ब है तो ओ में बदल गया। मनोबल भी ऐसे ही हुआ है, न में अ छिपा हुआ है और यहाँ पर ब, प, फ, ब तीसरा वर्ण है तो ये विसर्ग ओ में बदल गया। तो उसी प्रकार से देखिए सरा प्लस वर, सरोवर, सर में र में अ है, इसमें भी हलंत नहीं है, इसका मतलब कि र में अ छिपा हुआ है। अगर हलंत रहेगा तो यह इसमें, इस व्यंजन में इसका मतलब कि स्वर नहीं है, क्योंकि किसी भी व्यंजन का उच्चारण बिना स्वर की सहायता से नहीं होता। अगर हलंत लग गया है तो इसमें से स्वर हट गया है, नहीं लगा है तो इसका मतलब इसमें स्वर है। तो स में र है तो र अ इसमें छिपा हुआ है, तो यहाँ पर अ व य र ल व, यहाँ पर हमने बताया कि इसमें से कोई हो व आया हुआ है तो ये विसर्ग ओ में बदल जाएगा, तो ओम बदल गया। अब आगे देखिए इस प्रकार से मना प्लस अनुकूल, मनोनुकूल, मना विसर्ग से पहले न है, न में अ लगा हुआ है तो अ हो गया, और इसके बाद फिर अ आया हुआ है तो अ और अ मिलकर के फिर चूंकि यहाँ भी अ, यहाँ भी अ, ये अ, तो ये विसर्ग ओ में बदल गया मनोनुकूल। तो इस प्रकार से यह पहला नियम ओ का नियम है जिसमें विसर्ग ओ में बदल जाता है। अब दूसरे नियम पर आते हैं। तो दूसरा नियम क्या है? तो यदि विसर्ग से पहले अ आ के अलावा, अर्थात अ और आ नहीं होना चाहिए, अ आ के अलावा कोई भी स्वर हो, इसके अलावा कोई भी स्वर हो, ए ऐ ओ औ ई उ जो भी हो, कोई भी स्वर हो तथा बाद में किसी वर्ग का, जैसे वर्ग मैंने आपको पीछे बता दिया हूँ, तीसरा चौथा पांचवा व्यंजन हो अथवा य र ल व ह में से कोई भी वर्ण हो या कोई भी स्वर हो, कोई स्वर आ जाए तो विसर्ग का परिवर्तन र में हो जाता है। पिछले नियम में हमने पढ़ा कि विसर्ग ओ में बदल जाता है, यहाँ पर विसर्ग र में बदल जाएगा। देखिए कैसे, नी प्लस धन निर्धन। अब नी कह रहा है कि विसर्ग से पहले अ आ के अलावा कोई दूसरा स्वर हो, तो विसर्ग से पहले क्या है यहाँ पर, यहाँ पर नी, नी में क्या है, छोटी की मात्रा है। अब चूंकि कोई भी व्यंजन होता है तो इस बिना स्वर के नहीं होता है, इसमें स्वर छिपा होता है। तो नी में छोटी ई, ये छोटी ई, ई की मात्रा है, तो ये क्या है, स्वर है छोटी ई। तो विसर्ग से पहले कह रहा है कि अ आ के अलावा कोई भी दूसरा स्वर हो, तो यहाँ पर ई आया हुआ है। इसके बाद किसी वर्ग का तीसरा चौथा या पांचवा हो, तो यहाँ पर त थ द ध, ये चौथा आया है, त वर्ग का चौथा वर्ण आया है। तो विसर्ग किसी में बदल जाएगा, यहाँ पर विसर्ग से पहले ई है और यहाँ पर ध है, चौथा वर्ग है, तो विसर्ग बदल जाएगा र में, कह रहा है ना कि र में बदल जाएगा, तो यहाँ पर हो गया निर्धन।
उसी प्रकार से दु प्लस उपयोग, अब इसमें भी छोटी ऊ की मात्रा है, ऊ लगा हुआ है, ये क्या है, स्वर है। विसर्ग से पहले क्या हो गया, स्वर हो गया। इसके बाद क्या है, कह रहा है कि किसी वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा या यर लव ह या कोई स्वर आए तो यहाँ पर स्वर आया हुआ है, ऊ है, अर्थात यहाँ भी ऊ और यहाँ भी ऊ, तो ये विसर्ग किसमें बदल जाएगा, र में, दुरुपयोग। अब यहाँ पर ऊ में यहाँ पर र लग जाएगा, र, र में ऊ लग जाएगा, दुरुपयोग यहाँ पर, तो इस प्रकार से ये र में बदल जाता है। तीसरा एग्जाम्पल आते हैं, आशीष प्लस वाद, आशीर्वाद। अब देखिए, अब कह रहा है कि यहाँ पर विसर्ग से पहले कोई भी अ आ के अलावा कोई स्वर, तो यहाँ पर देखिए क्या है, बड़ी ई की मात्रा पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर बड़ी ई है, विसर्ग से पहले बड़ी ई और बाद में ये क्या है, यर लव व आ गया है यहाँ पर, तो व, तो विसर्ग फिर बदल जाएगा र में, आशीर्वाद। देखिए यहाँ पर र लगा हुआ है, र यहाँ पर हो जाएगा आशीर्वाद। उसी प्रकार से दु प्लस आशा, यहाँ पर उ है, विसर्ग से पहले स्वर है उ और प्लस आ, विसर्ग के बाद भी अगर आता है आ तो यहाँ पर आ है, तो इसमें भी यह क्या बदल जाएगा, र में, यहाँ हो गया दुराशा। अब इसका तीसरा नियम क्या है, तो यदि विसर्ग के बाद च छ व्यंजन हो, विसर्ग के बाद च छ व्यंजन हो तो विसर्ग स में बदल जाता है। च छ है तो विसर्ग स में बदल जाता है। यदि ट और ठ है तो विसर्ग षटकोण वाला स, इसको मूर्धन्य स कहते हैं, इसमें बदल जाता है। और यदि त थ व्यंजन हो विसर्ग के बाद तो विसर्ग किसमें बदल जाएगा, सपेरा वाला स में बदल जाता है। अब देखिए इसको हम देखते हैं एग्जाम्पल से, नि प्लस चल, निश्चल। अब देखिए कह रहा है कि विसर्ग के बाद च छ व्यंजन हो, अब विसर्ग है, विसर्ग के बाद क्या आ गया, च, इसको जोड़ेंगे तो इस च आएगा, तो विसर्ग के बाद कौन सा आया है, च आया है, तो अब विसर्ग किसमें बदल जाएगा, ये सलगम वाला स में, तो यहाँ पर निश्चल, यहाँ हलंत लगा हुआ है, इसका मतलब कि आधा स, तो यहाँ पर आधा हुआ, इसका मतलब कि इसमें स्वर नहीं है, हलंत लगने का मतलब, तो निश्चल। उसी प्रकार से आगे देखते हैं, धनु प्लस टंकार, धनुष टंकार। अब यहाँ पर देखिए विसर्ग के बाद क्या है, ट है, कह रहा है ना ट ठ है, तो किसमें बदल जाएगा, षटकोण वाला स में, तो ट आया हुआ विसर्ग के बाद, तो धनुष टंकार, यहाँ भी ये स में बदल गया है, यहाँ हलंत लगा हुआ आधा स, ठीक है। उसी प्रकार से निह प्लस तार, निस्तार। अब यहाँ विसर्ग के बाद क्या है, त है, कह रहा है ना कि त था व्यंजन आ जाए तो ये सपेरा वाला स में बदल जाएगा, इसको हम दंती सा बोलते हैं। तो ये देखिए निस्तार, आधा सा, आधा सा में हो गया ये। तो इस प्रकार से ये विसर्ग है, ये स में बदल जाता है। तलावी सा, मूर्धन्य सा, दंती सा, सलगम वाला सा, षटकोण वाला सा, सपेरा वाला स। ठीक है, आगे इस प्रकार से नमः प्लस ते नमस्ते, यहाँ पर विसर्ग के बाद ता आया हुआ है तो ये स में बदल गया। तो ये है तीसरा नियम। अब आते हैं चौथे नियम पर। यदि विसर्ग के बाद सपेरा वाला स, सलगम वाला स, षटकोण वाला स व्यंजन आए तो विसर्ग या तो उसी रूप में बना रहता है या अपने आगे वाले व्यंजन में बदल जाता है। या तो विसर्ग ज्यों का त्यों रहेगा या तो अपने आगे वाला व्यंजन में बदल जाता है। देखिए बिल्कुल आसान है ये। नी प्लस संदेह, विसर्ग के बाद क्या आया, स, कह रहा है ये तीनों स में से कोई भी स आए तो देखिए तो या तो विसर्ग ज्यों का त्यों रहेगा, इसको जोड़ देंगे निसंदेह, ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको अब एक में मिला देंगे, विसर्ग नहीं हटाएंगे, निसंदेह, या इसको ऐसे कर देंगे निसंदेह, अर्थात अपने विसर्ग क्या है, अपने बाद वाले जो व्यंजन है उसमें बदल जाता है। तो विसर्ग के बाद स है तो ये स में बदल गया, विसर्ग के जगह पर आधा स हो गया, निसंदेह। दुशासन, दो प्लस शासन, या तो जेम का तेम लिख देंगे या इसको विसर्ग के जगह पर इस वाले स को रख देंगे और ये स, स को जेम का तेम रख देंगे। तो दुशासन कह रहा है ना कि या तो विसर्ग जेम का तेम बना रहेगा या अपने आगे वाले व्यंजन में बदल जाता है। तो इसके आगे वाला व्यंजन क्या है, ये है, इसके आगे वाला व्यंजन क्या है, ये है, तो इसमें बदल जाएगा। तो ये बिल्कुल आसान है, जेम का तेम छोड़ देंगे या तो अगले इसके आगे जो व्यंजन है तीनों से में से कोई स है तो इस स में बदल जाएगा। पांचवा नियम आते हैं, यदि विसर्ग के बाद र व्यंजन आता है तो विसर्ग का लोप हो जाता है और विसर्ग के पहले आने वाला ह्रस्व स्वर दीर्घ में बदल जाता है। ह्रस्व यानी कि ह्रस्व दीर्घ दो होते हैं, जैसे अ आ ई यू ई ई उ उ बोलते हैं, तो एक ह्रस्व एक दीर्घ होता है, एक छोटी और एक बड़ी। तो देखिए यदि विसर्ग के बाद र व्यंजन आता है, नी प्लस रो, अब विसर्ग के बाद क्या आया है, र व्यंजन आया हुआ है, तो विसर्ग का लोप हो जाता है। विसर्ग का लोप मतलब विसर्ग को हटा दिया जाता है। ठीक है, देखिए यहाँ पर, और विसर्ग के जो पहले आने वाला जो ह्रस्व यानी कि छोटी मात्रा है वह दीर्घ यानी कि बड़ी मात्रा में बदल जाता है। यहाँ पर देखिए छोटी मात्रा लगा हुआ है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, बड़ी में बदल गया। और जेम कहते हैं इसको लिख देंगे विसर्ग को हटाकर निरोग, यानी कि ये मात्रा बदल जाएगा, छोटी है तो बड़ी हो जाएगा, निरोग। तो ये है इसका र का नियम, र व्यंजन आता है तो विसर्ग का कैसे बदलाव आता है, क्योंकि इस विसर्ग संधि इसलिए हम इस विसर्ग के बारे में पढ़ रहे हैं कि विसर्ग कैसे हटता है या रहता है, इसके बारे में पढ़ते हैं। तो इस नियम में यही है कि र व्यंजन अगर आए विसर्ग के बाद, यहाँ पर र आया, यहाँ पर र आया है, तो विसर्ग हट जाएगा और जो छोटी मात्रा है वो बड़ी मात्रा में बदल जाएगा। नि प्लस रस नीरस, यहाँ पर विसर्ग के बाद र आया हुआ है, विसर्ग को हटा दिया हमने और नी छोटी है इसको बड़ी में बदल दिया। अब आते हैं अगला नियम, विसर्ग के बाद यदि क ख अथवा प फ व्यंजन आए, विसर्ग के बाद क ख अथवा प फ व्यंजन आए तो विसर्ग में कोई परिवर्तन नहीं होता। जैसे रजा प्लस कर्ण, और विसर्ग के बाद क्या आया है, क आया है, कह रहा है क आ जाए चाहे ख आ जाए, जो भी आ जाए, तो क आया है, इसको ज्यों का त्यों जोड़ देंगे, विसर्ग को नहीं हटाएंगे। रजा कर्ण। विसर्ग संधि बिल्कुल आसान है, थोड़ा समझने की जरूरत है। प्रातः प्लस काल, अब ज्यों का त्यों इसको हमने, इसको ज्यों का त्यों हमने रख दिया, विसर्ग को हटाया नहीं। ख भी आएगा या क आएगा या प आए या फ आए। इसका अपवाद है नमस्कार, जैसे नमः प्लस कार है, इसमें क आया हुआ है लेकिन विसर्ग को हमने हटा दिया, इसकी इस जगह स हो गया। कुछ एक आध अपवाद होते हैं, पुरस प्लस कार पुरस्कार, तो ये अपवाद में है। बाकी मोस्टली जो भी है उसमें ज्यों का त्यों रहता है, वैसे के वैसे हम जोड़ देते हैं। ठीक है, तो अगले नियम पर अब हम चलते हैं। यदि विसर्ग के पहले ई उ स्वर आते हैं और बाद में क ख अथवा प फ, पीछे भी हमने क ख और प फ का नियम पढ़ा था, क ख अथवा प फ व्यंजन आते हैं तो विसर्ग षटकोण वाला स में बदल जाएगा। देखिए यहाँ पर नी प्लस फल निष्फल, विसर्ग के बाद क्या आया है, कह रहा है कि विसर्ग से पहले ई उ, तो विसर्ग है, विसर्ग से पहले नी, ई की मात्रा आई है छोटी ई, और विसर्ग के बाद क्या आया है, कह रहा है कि क ख अथवा प फ है, तो यहाँ पर फ आया हुआ है, तो ये किसमें बदल जाएगा विसर्ग, षटकोण वाला स में, हलंत लगा हुआ इसका मतलब आधा स, तो यहाँ पर देखिए निष्फल, अब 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 ये विसर्ग बदल जाएगा आधा षटकोण वाला स में निष्फल। दो प्लस कर दुष्कर, यहाँ पर अब विसर्ग से पहले क्या है, उ आया हुआ है, कह रहा है ई या उ है, यहाँ पर ये उ दो की मात्रा लगा हुआ उ आया हुआ है, और यहाँ पर क्या है, क है, कह रहा है क ख है या प फ है, तो यहाँ पर क आया हुआ है। विसर्ग के पहले उ, विसर्ग के बाद क, षटकोण वाला आधा स दुष्कर में ये बदल गया। तो ये है इसका नियम। और अगला नियम इसका है और अंतिम नियम, यदि विसर्ग के पहले अ आ हो, विसर्ग के पहले अ आ हो और बाद में इससे भिन्न कोई भी स्वर आए, यानी अ आ के अलावा कोई दूसरा स्वर आ जाए, तो विसर्ग का लोप हो जाता है। विसर्ग को हटा देंगे और जेम कहते हैं इसको जोड़ देंगे। जैसे देखिए कह रहा है कि विसर्ग से पहले अ आ हो, तो विसर्ग ये है और त यहाँ पर है, त में हलंत नहीं है, इसका मतलब इसमें अ है, तो अ क्या है, स्वर है। तो विसर्ग से पहले कह रहा है कि अ आ, अ आ हो, तो यहाँ पर देखिए विसर्ग से पहले अ है और इसके बाद इसके अतिरिक्त यानी कि ये नहीं होना चाहिए, कोई दूसरा स्वर आए, तो यहाँ पर देखिए ए आया हुआ है, ए, ए ए आया हुआ है, क्या है? यह स्वर है, तो अ और ए आया हुआ है तो विसर्ग का लोप हो जाता है। विसर्ग को हटा देंगे और ये जो दोनों शब्द है आपस में जोड़ देंगे, ये ज्यों का त्यों ऐसे जोड़ दें, सिर्फ विसर्ग को हटा देंगे, अतएव। तो यह है विसर्ग संधि का नियम। उम्मीद है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा और आपको अगर पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद।